नमस्कार, आप देख रहे हैं UPS News24 Live. आइए नजर डालते हैं आज की कुछ लाइव खबरों पर।
यूपी के जनपद रायबरेली जिले के शिवगढ़ थाना क्षेत्र में दो बच्चों के शव मिलने से मचा हड़कंप, जांच में जुटी पुलिस। जी हां, हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के जनपद रायबरेली की, जहां सूबे के सत्तासीन योगी सरकार भले ही अपराध व भ्रष्टाचार के नाम पर जीरो टॉलरेंस की नीति का दावा करें, किंतु यदि बात यूपी के जनपद रायबरेली की की जाए तो इन दिनों भ्रष्टाचार के साथ साथ रायबरेली में अपराध का भी ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है। लगभग एक माह के अंतराल जिस तरह से शवों के मिलने का सिलसिला जारी है, कहीं ना कहीं रायबरेली की पुलिस की कार्यशैली पर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। दरअसल यूपी के जनपद रायबरेली की पुलिस की कार्यशैली पर प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। दरअसल जनपद के महाराजगंज तहसील के क्षेत्र स्थित शिवगढ़ थाना अंतर्गत निहाल खेड़ा गांव में हड़कंप उस समय मच गया जब गुरुवार की सुबह एक नाले में दो बच्चों का शव बरामद हुआ, जिस पर तत्काल पुलिस मौके पर आकर शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं प्राप्त जानकारी के अनुसार पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। बता दें, प्राप्त जानकारी के मुताबिक मृतक के बच्चे का नाम शिवा व बच्ची का नाम सुंदरी है, जिसकी उम्र लगभग पाँच से सात वर्ष के मध्य है। दोनों अपनी नानी के साथ धाम कुटाने पड़ोस के पड़ोस में गए थे, जिनको उनकी नानी द्वारा बुधवार शाम करीब चार बजे घर भेज दिया गया, किंतु उनके घर जाने पर पता चला कि उपरोक्त बच्चे घर पर नहीं पहुंचे हैं। जिस संबंध में परिजनों द्वारा गांव में तलाश तथा पूछताछ की गई, किंतु कोई पता नहीं चला। पुलिस को भी सूचना दी गई। पुलिस किसी पुलिस भी रात भर हाथ पैर मारती रही और गुरुवार की सुबह गांव के बाहर एक नाले में दोनों बच्चों का शव बरामद हुआ, जिसको लेकर रायबरेली पुलिस की कार्यशैली पर लगातार प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। वहीं इस बात से पुलिस अधीक्षक श्लोक कुमार ने बताया कि मामले की गहनता से छानबीन की जा रही है। वहीं शिवगढ़ थाना में संबंधित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है। बच्चों के मिले शव को चोट के निशान नहीं दिख रहे हैं, फिर भी मामले की हर सम, हर एंगल से जांच की जा रही है। उत्तर प्रदेश के जनपद रायबरेली से हमारे विशेष संवाददाता अनुभव शुक्ला के साथ सुरेश कुमार की खास रिपोर्ट। हर खबर सबसे पहले।
बच्चा ऐसी आवत रहे।